Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज मैं बताने वाली हूँ एथलेटिक के इतिहास के बारे में। दोस्तों यदि आप Physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, यूपी tgtpgt, अन्य स्टेट के tgtpgt and KVS NVS LT की, तो आप सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पे कंटिन्यू बन सकते हैं। सब कुछ यहाँ पे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग मिलेगा। तो उन सभी वीडियो को वॉच करने के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों चलते हैं एथलेटिक्स के हिस्ट्री के बारे में। दोस्तों इसमें एथलेटिक्स के वे टॉपिक जो आपके एग्जाम में 100% बार बार पूछे जाते हैं उन सब का वर्णन किया गया है, जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर वॉच कीजिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। एंड पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एथलेटिक्स जो है हमारा सबसे प्राचीन खेल है एंड ये मानव के प्राकृतिक क्रियाओं पर आधारित है, जैसे कि दौड़ना, खेलना, कूदना, फेंकना, चलना, ये सब क्रियाएं आपके जन्मजात होते हैं। यह एथलेटिक्स जो है यूनानी भाषा के एथलोन शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है प्रतियोगिता। अमेरिका में इसका अर्थ लगाया जाता है सभी खेल क्रियाओं से एंड इसे खेलों की रानी कहा जाता है। एथलेटिक को खेलों की रानी कहा जाता है एंड खेलों की माता यानी इस मदर ऑफ स्पोर्ट्स आपके जिम्नास्टिक को कहा जाता है। तो इसको विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। एंड दोस्तों पहले इसको ट्रैक एंड फील्ड इवेंट भी कहा गया था, बट 12वीं शताब्दी में इसके इंग्लैंड में इसको एथलेटिक्स कहा जाने लगा। अन्य महत्वपूर्ण बातें एथलेटिक्स के बारे में, जैसे कि एथलेटिक्स का जन्म जो है ग्रीस में हुआ। वैसे तो हर एक जगह एथलेटिक्स पहले से ही विद्यमान था, जन्म से ही प्रारंभ प्राकृतिक क्रिया है दौड़ना, खेलना, फेंकना, लेकिन इसका वास्तविक खेल होता था, वास्तविक प्रदर्शन होता था ग्रीस यानी यूनान में। तो इसका जन्मदाता जो है वो ग्रीस है यानी यूनान है। विश्व की प्रथम प्रतियोगिता एथलेटिक्स की 776 ईसा पूर्व में ओलंपिया ग्रीस में हुआ। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि प्राचीन ओलंपिक खेलों का आरंभ हुआ था 776 ईसा पूर्व ग्रीस यानी यूनान के ओलंपिया शहर में। और आधुनिक ओलंपिक खेल की शुरुआत कहाँ पे हुआ था, कब हुआ था, तो 1896 में एथेंस के पैनाथोनिक स्टेडियम में, ठीक है। एंड भारत की प्रथम प्रतियोगिता शुरू हुई 1924 नई दिल्ली में। ओलंपिक में शामिल हुआ एथलेटिक 1896 एथेंस ग्रीस में एंड एशियाई खेलों में 1951 नई दिल्ली में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एशियाई खेलों की शुरुआत 1951 नई दिल्ली से हुआ है।
विश्व कप प्रतियोगिता एथलेटिक्स की पुरुष या महिला दोनों की 1977 डसेलडोर्फ पश्चिम जर्मनी से शुरू हुआ। एंड प्रथम अर्जुन पुरस्कार एथलेटिक्स में 1961 में गुरुवचन सिंह रंधावा को मिला। एंड प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार 1985 में OM Nambiar को दिया गया। अब बात करते हैं महत्वपूर्ण संगठन की एथलेटिक्स से रिलेटेड, जैसे कि IAAF। इसका फुल फॉर्म होता है international association of athletic federation, यानी विश्व एथलेटिक्स संघ। दोस्तों इसका पुराना फुल फॉर्म था इंटरनेशनल एमेच्योर एथलेटिक फेडरेशन, जबकि बाद में इसका एमेच्योर के स्थान पर एसोसिएशन कर दिया गया, तो इसलिए अब है international association of athletic federation, विश्व एथलेटिक्स संघ। इसकी स्थापना 1912 में हुआ। मुख्यालय 1912 स्टॉकहोम स्वीडन था, बट बाद में 1993 से इसका चेंज कर दिया गया, मुख्यालय मोनाको देश में स्थानांतरित कर दिया गया। वर्तमान अध्यक्ष इसके हैं सेबेस्टियन कोए ब्रिटेन के, एंड वर्तमान में CEO हैं जॉन रिजॉन। वर्तमान में इसके सदस्य हैं 215। एंड दोस्तों यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि वर्तमान में IAAF का फिर से नाम चेंज हुआ है दिसंबर 2019 में, एक करंट की बात है, दिसंबर 2019 में इसका नाम चेंज करके वर्ल्ड एथलेटिक कर दिया गया है। IAAF का नाम चेंज करके 2019 में वर्ल्ड एथलेटिक WA कर दिया गया है। अब बात करेंगे भारतीय एथलेटिक्स संघ, जिसकी स्थापना 1946 बंगलौर में हुआ था, यानी भारतीय एथलेटिक्स संघ यानी AAFI यानी athletic amateur federation of India. बाद में इसको हटा करके वर्तमान नाम रख दिया गया है AFI यानी athletic federation of India. Athletic federation of India पहले था athletic amateur federation of India, amateur हटा करके सीधी फेडरेशन रख दिया गया है यानी AFI athletic federation of India, क्योंकि कई बार फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, इसलिए ये ध्यान रखना आवश्यक है। तो AFI athletic federation of India की स्थापना कब हुआ था? 1946 बंगलौर में। मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। वर्तमान अध्यक्ष आदिल सुमरीवाला। ठीक है, तो दोस्तों ये था एथलेटिक्स के बारे में महत्वपूर्ण टॉपिक। दोस्तों ये जानने वाली बात यह है कि जो आपका साई है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जिसकी स्थापना 25 जनवरी 1984 को हुआ था, उसका नाम अब चेंज कर दिया गया है, साई से SI हो गया है। ठीक है, SAI जो SAI sports authority of India था, उसका नाम बदल करके SI यानी स्पोर्ट इंडिया हो गया है, अथॉरिटी शब्द हटा दिया गया है। जैसे कि इसी को भारतीय खेल प्राधिकरण कहते हैं, तो प्राधिकरण यानी अथॉरिटी शब्द इसमें हटा करके ओनली SI रखा गया है, जिसे स्पोर्ट इंडिया नाम दिया गया है। 11 फरवरी 2019 को इस शब्द को हटाया गया है, ये भी आप याद रखिएगा।
तो दोस्तों ये था एथलेटिक्स के बारे में कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक जो आपके एग्जाम में 100% पूछे जाते हैं। दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों Physical education के सभी टॉपिक के बारे में स्टेप बाय स्टेप मैं वीडियो लाती रहूँगी, आप कंटिन्यू इस पर वॉच करते रहिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।